तो नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक त्यागी। इस वक्त Team India में चर्चा किसकी चल रही है? ruturaj gaikwad की। कहा जा रहा है कि ruturaj gaikwad के साथ तो भाई साहब बिल्कुल भी सही नहीं हुआ। ruturaj gaikwad की काबिलियत को देखते हुए, उनकी बल्लेबाजी को देखते हुए, उनके रनों को देखते हुए यह बिल्कुल भी सही नहीं हुआ। ruturaj gaikwad को बाहर कर दिया। आखिर क्यों कर दिया गया ruturaj gaikwad को बाहर? क्या ruturaj gaikwad के अंदर काबिलियत नहीं समझती BCCi? क्या ruturaj gaikwad को बल्लेबाज नहीं माना जाता? क्या ruturaj gaikwad ने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया? जब जिस खिलाड़ी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है उसको बाहर क्यों निकाल दिया गया? यह सबसे बड़ा सवाल है। अब ruturaj gaikwad को लेकर मैं आप लोगों को चार बातें बताने वाला हूं, जिसके बाद में आप भी कहेंगे और कमेंट करके आप जरूर बताएंगे इस वीडियो में कि वास्तव में ruturaj gaikwad को Team India में मौका मिलना चाहिए था। ruturaj gaikwad को बाहर करके BCCI ने ना केवल गलती की है बल्कि उनके साथ गलत किया है। ruturaj gaikwad को बाहर करके BCCI ने एक तरीके से ruturaj gaikwad का अपमान किया है। यह अपमान नहीं होना चाहिए किसी भी खिलाड़ी का, जिस तरीके से ruturaj gaikwad का क्या। अब चलिए मैं आपको समझा देता हूं, आपको भी समझ में आ जाएगा कि पूरा मैटर क्या है। अब देखिए यहां पर आप एक चीज समझिएगा ruturaj gaikwad को लेकर। ruturaj gaikwad क्या है, चेन्नई सुपर किंग्स में आईपीएल 2024 में क्या थे, कैप्टन बनाए गए थे। समझिएगा, चेन्नई ने उनकी काबिलियत को समझा, उनको सम्मान दिया, उनकी ताकत को समझा, तो तभी तो चेन्नई ने कप्तान बनाया। वरना एक बार बताइए, चेन्नई सुपर किंग्स जैसी टीम किसी ऐरा गैरा को तो कप्तान बनाएगी नहीं, ये तो सीधी सीधी सी बात है। महेंद्र सिंह धोनी का अगर कोई उत्तराधिकारी बनाया जा रहा है तो उसके अंदर कुछ तो काबिलियत होगी। उसके अलावा ruturaj gaikwad एशियन गेम्स में कैप्टन बने, वहां पर ruturaj gaikwad ने Team India को गोल्ड जिताया। अब BCCI एशियन गेम्स में ऐरा गैरा नत्थू खैरा को तो बनाएगी नहीं कप्तान, वहां भी ruturaj gaikwad ने अपने आप को साबित करके दिखाया, दो जगह साबित कर दिया। अब तीसरी बात कर लीजिए, ruturaj gaikwad रणजी ट्रॉफी में कैप्टन बना दिए गए हैं महाराष्ट्र की टीम का। अब भैया महाराष्ट्र की जो टीम है उसको भी, उसमें भी और भी बहुत सारे खिलाड़ी हैं। अब किसी वैसे छोटे मोटे खिलाड़ी को तो कप्तान बनाया नहीं जाएगा। अब यहां पर आप एक चीज समझिएगा, ruturaj gaikwad ने कप्तान के तौर पर तीन बार अपनी काबिलियत दिखाई है, तीन बार। आप पहले चेन्नई सुपर किंग्स की बात कर लीजिए, एशियन गेम्स की बात कर लीजिए, रणजी ट्रॉफी में उनको कप्तान बना दिया गया है। अब ruturaj gaikwad के साथ क्या हुआ, जिस खिलाड़ी को इतना सम्मान बाहर दिया जा रहा है, Team India में उसका अपमान कैसे हो रहा है, अब आप समझिएगा। Team India में उसका अपमान कैसे हो रहा है, जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज में मौका दे दिया, बाद में फिर सीरीज से नीचे, नीचे ड्रॉप कर दिया, मौका ही नहीं मिला है। उसके बाद में ruturaj gaikwad को श्रीलंका के खिलाफ ड्रॉप कर दिया। अब यहां पर आप इस बात का अंदाजा लगाइए, जिस खिलाड़ी को लगातार चेन्नई ने अब सम्मान दिया, एशियन गेम्स में जिसने गोल्ड जिताया, रणजी में जिसको कप्तान बना दिया गया है, उसे BCCI बाहर कर देती है श्रीलंका दौरे से। सोचिएगा, यहां से इससे बड़ी खबर क्या होगी, इससे ज्यादा अपमान किसी खिलाड़ी का और क्या हो सकता है कि जिस खिलाड़ी ने लगातार अपने आप को साबित करके दिखाया भैया, वैसे ही थोड़ी मौका दिया गया चेन्नई ने, वैसे तो मौका दे नहीं दिया है।
एशियन गेम्स में वैसे तो मौका मिल नहीं गया है, उसके बाद में रणजी में वैसे तो कप्तान बना नहीं दिया गया है। तो जिस खिलाड़ी ने अपने आप को साबित करके दिखा उस खिलाड़ी को मौका ही नहीं मिला है। वैसे BCCI बोलते हैं कि हम भविष्य की टीम बनाएंगे, BCCI बोलते हैं हम आगे वाले भविष्य के बड़े खिलाड़ियों को मौका देंगे, हम एक मजबूत टीम बनाना चाहते हैं। अरे भैया कैसे बनेगी मजबूत टीम, ये बताओ ना। मजबूत टीम बनाने के लिए मजबूत खिलाड़ियों को खिलाना भी तो पड़ेगा, बढ़िया खिलाड़ियों को खिलाना पड़ेगा, तभी तो मजबूत टीम बनेगी। आप ऐसे खिलाड़ियों को मौका ही नहीं देते तो कहां से मजबूत टीम बनेगी। तो ऋतुराज गायकवाड़ के सिलेक्शन ना, सिलेक्शन ना होने पर सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि मैंने पूरी चीजें आपको बता दी हैं। तीन कप्तानी के आंकड़े हैं और एक ड्रॉप का आंकड़ा है। ये आप इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ऋतुराज गायकवाड़ के साथ किस तरीके का व्यवहार हुआ है और BCCI क्या सोचती है। तो आपका ऋतुराज गायकवाड़ को जिस तरीके से ड्रॉप किया गया श्रीलंका के दौरे पर, इसे आप किस तरीके से देखते हैं? क्या आपको भी लगता है वास्तव में ऋतुराज गायकवाड़ के साथ गलत हुआ है, ऋतुराज गायकवाड़ के टैलेंट को वास्तव में समझा नहीं गया, वास्तव में BCCI ruturaj gaikwad को नजरअंदाज कर रही है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि खिलाड़ियों के साथ अगर गलत होगा तो हम आवाज उठाते रहेंगे। Thank you very much.